बच्चों welcome to this video lecture और आज आपके सामने है worksheet number two worksheet number two with solution इसके बेटर रिजल्ट के लिए आप क्या कर सकते हैं, पहले आप सिर्फ और सिर्फ वर्कशीट के स्क्रीनशॉट लीजिए और उसके बाद उनके सोल्यूशन निकालिए और उसके बाद आप सोल्यूशन देखिए और अपनी गलतियों को फाइंड आउट कीजिए। तो फर्स्ट पेज आपके पास ये है, दस क्वेश्चन की वर्कशीट आपके पास ये worksheet number two. First question first question के अंदर फोर पार्ट है, part one, part two, part three, part four. Second question, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। Third question, fourth question, fifth question, six, seventh, eighth, ये आपके पास टोटल आठ क्वेश्चन अभी यहाँ पर हैं, इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और दो क्वेश्चन आपके पास हैं ये, इसका स्क्रीनशॉट भी आप अपने पास ले सकते हो। और आपने इन क्वेश्चंस को अपने आप सॉल्व करो और बाद में सॉल्यूशन के साथ मैच कर सकते हो, जिससे आपको अगर कोई डाउट है तो वो डाउट आपका दूर हो जाएगा। I hope कि आपने तीनों पेजेस के स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे और आप इनके सॉल्यूशन अपने आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे। अब इसके सॉल्यूशन पे आते हैं। आप सॉल्यूशन बाद में भी देख सकते हैं, मतलब वीडियो को यहीं तक देख के एक बार और क्वेश्चन लेकर उसके बाद उसके आंसर करो और उसके बाद फिर वीडियो आगे देखो कंप्लीट। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन के सॉल्यूशन पे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में फोर पार्ट्स हैं और इनके सॉल्यूशन को करने के लिए आपको अपने दिमाग में थोड़ा सा एक सिस्टम बनाना पड़ेगा। सिस्टम कैसे बनाना पड़ेगा, जैसे आप लोग मैथ में, अगर आपके पास मैथ के सारे प्लस के क्वेश्चन होते हैं तो आप उन प्लस के क्वेश्चन को कर देते हो। सपोज करो आपके पास इस तरह से कोई क्वेश्चन है, सपोज करो आपके पास इस तरह से कोई क्वेश्चन है, two plus two plus two plus three, तो आपको सीधा पता है रिजल्ट क्या आ जाएगा आपके पास, two plus two four six nine, ठीक है ना। सारे माइनस क्यों, तब भी आपको पता लग जाएगा माइनस के नाइन। लेकिन जब आपके पास एक प्लस की क्वांटिटी है, एक माइनस की क्वांटिटी है, एक मल्टीप्लिकेशन में क्वांटिटी है और एक डिवीजन में क्वांटिटी है, उस समय आप क्या करते हैं, उस समय आप एक स्पेशल फॉर्मूला यूज़ करते हैं मैथ में, बोडमास। उसी तरह से आपको यहाँ पर भी थोड़ा सा दिमाग लगा के ये क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे। ये सारे क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा कि कंप्लीट सीरीज में है या कंप्लीट पैरेलल में है या फिर उनके कॉम्बिनेशन में है। जैसे हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन की, तो आपको समझना पड़ेगा कि ये सारा का सारा क्वेश्चन कंप्लीट सीरीज में है या कंप्लीट पैरेलल में है या इनके कॉम्बिनेशन में है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको इस जो क्वेश्चन की ज्योमेट्री है उसको समझना पड़ेगा बड़े ध्यान से।
इसके लिए आप क्या करोगे, इसके लिए आप किसी भी एक एंड से करंट को पास करना शुरू करो। सपोज करो यहाँ पर आपने करंट को पास किया ए पॉइंट से, तो सी पॉइंट पर आके करंट के दो हिस्से हो गए, हो गए ना। तो जैसे ही करंट आपका दो हिस्सों में स्प्लिट होता है, आपको पता है वहाँ पर पैरेलल कॉम्बिनेशन स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद अगर हम सी पॉइंट से चलें, सी से हम ई पर चले, ई से हम एफ पर चले, उसके बाद देखो करंट आपका स्प्लिट नहीं हो रहा। इसका मतलब क्या है, ये पार्ट आपके पास अब सीरीज में आ गया। इसका मतलब क्या है कि जो फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है वो ना कंप्लीट सीरीज में है, ना ही कंप्लीट पैरेलल में है, बल्कि उनके कॉम्बिनेशन में है। तो उसका जो रिजल्ट है वो भी आपको बड़े ही ध्यान से करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा, उसका सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट का जो सोल्यूशन है वो इस तरह से है। सबसे पहले आप इस क्वेश्चन को इस तरह से, जो आपके पास क्वेश्चन इस तरह से दिया हुआ है, ये फर्स्ट क्वेश्चन, आप इस फर्स्ट क्वेश्चन को इस तरह से कर लीजिए। आपने कर लिया यहाँ पर। इसके बाद मैंने क्या किया, एक एंड से ए से करंट को पास किया, यहाँ पर मेरा कम करंट स्प्लिट हो गया, करंट स्प्लिट हो गया ना, तो यानी कि यहाँ से आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन स्टार्ट हो चुका है। लेकिन सी से ई, ई से एफ और एफ से डी, यहाँ पर करंट आपका स्प्लिट नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्या है, ये तीनों पार्ट आपके पास सीरीज में है, ठीक है। तो हमारा टारगेट सबसे पहले क्या रहेगा, सबसे पहले हमारा टारगेट ये रहेगा कि हम इस पार्ट को सॉल्व कर लें। तो इस पार्ट को सॉल्व करने के लिए आप इनको लेबल कर सकते हो किसी भी तरह से। जैसे मान लो मैंने इस वाले थ्री ओम को आर वन नाम दे दिया, इसको are to, इसको आर थ्री, इसको आर फोर, इसको आर फाइव और इसको आर सिक्स. तो हम क्या कर रहे हैं इस समय R two, R three, R four को सॉल्व कर रहे हैं इन सीरीज कॉम्बिनेशन, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पर आर प्राइम बना दिया, आर प्राइम बना दिया, R prime is equal to R two plus R three plus R four. क्यों है? क्योंकि ये सारा का सारा कॉम्बिनेशन जो है आपके पास, ये सारा का सारा सीरीज में है। तो ये R two three ohm, R three three ohm, R four three ohm, three plus three plus three nine हो गया। क्लियर है? तो अब इस नाइन ओम को हम जब ने सोल्व किया, किस पार्ट को सोल्व किया, सिर्फ और सिर्फ इस पार्ट को सोल्व किया। इसका मतलब यह है कि जो आपका ये वाला डायग्राम है वो इस डायग्राम में कन्वर्ट हो गया। देखो इसका ये वाला पार्ट, ए सी वाला पार्ट बिल्कुल सेम है, ठीक है, बी डी वाला पार्ट वाला बिल्कुल सेम है, सिर्फ और सिर्फ, और C D part, C D part भी थ्री ओम सेम है, सिक्स वैल्यू दे रखी थी हमने, आर सिक्स वैल्यू दे रखी, लेबलिंग दे रखी है थ्री ओम। हमने सिर्फ इसको सोल्व किया और इसको सोल्व करके हमारे पास रिजल्टेंट क्या बन गया, R prime three, R prime nine, ठीक है ना। तो अब यानी कि ये वाला सर्किट हमारा इस सर्किट में चेंज हो गया। आपको ये बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन अभी आप क्योंकि सीख रहे हो तो इसलिए आपको इसको बनाना चाहिए अभी के लिए। फिर क्या होगा, ये दोनों आपस में आपके पास पैरेलल कॉम्बिनेशन में, ये दोनों आपके पास किस कॉम्बिनेशन में, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो हम क्या करेंगे, आर डबल प्राइम के अकॉर्डिंग इसे सोल्व करेंगे। तो पैरेलल में क्या होता है, one by R is equal to one by R one और one by R two, result आपको याद है। तो one by R double prime is equal to one by R prime, ये वाली वैल्यू नाइन ओम, और वन बाई आर सिक्स ये वाली वैल्यू, ठीक है। तो one by nine plus one by six, one by three आपके पास सॉल्व करके एलसीएम लिया nine, one plus three, four by nine, और क्योंकि ये one by R double prime है तो आप इसको क्या करोगे, आर प्राइम आर डबल प्राइम को रेसिप्रोकल ले लोगे, नाइन बाय फोर आ गया। मीन्स इसको सॉल्व करने के बाद इन दोनों रेसिस्टेंस को पैरेलल में सॉल्व करने के बाद आपके पास रिजल्टेंट क्या बना है, आर डबल प्राइम। अब यानी कि ये वाला डायग्राम आपका इस डायग्राम में कन्वर्ट हो गया। देखो यहाँ पर ए सी कंप्लीट, यहाँ पे डी और ये बी। तो अब आपके पास आपको दिखाई दे रहा है कि ये तीनों आपस में किसमें है, सीरीज कॉम्बिनेशन में। तो हम क्या करेंगे, इसे सीरीज कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग सॉल्व कर लेंगे। R triple prime, R one, ये R one value, double prime ये वैल्यू और आर फाइव। तो three plus nine by four plus three LCM four, solution करने के बाद आपके पास कितना आ जाएगा, thirty three by four. Thirty three by four को एल डेसिमल में सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, eight point two five ohm. यानी कि क्वेश्चन नंबर वन के फर्स्ट पार्ट का आंसर आपके पास क्या आ गया, इस पार्ट का आंसर आपके पास क्या आ गया, eight point two five ohm R equivalent. यानी कि जो लास्ट जो रिजल्ट आपके पास, इसको हमने यहाँ पर आर ट्रिपल प्राइम के अकॉर्डिंग बताया, तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा। ठीक है, बड़े ध्यान से समझना, ये वाला सर्किट पैरेलल सीरीज में है, इनका जो रिजल्टेंट आपके पास आएगा वो इसके साथ पैरेलल में सॉल्व हो जाएगा और फिर वो आपस में तीनों आपस में सीरीज में हो जाएंगे। क्लियर? अगर आपको फर्स्ट क्वेश्चन समझ में आ गया है तो सेकंड क्वेश्चन भी बिल्कुल इसी की तरह है। आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है, जैसे ये दो, ये दो, ठीक है ना, फिर ये इसको ज्वाइन कर दिया यहाँ से, इसको ज्वाइन कर दिया मैंने। अब यहाँ पर मेरे पास तीन रजिस्टर थे तो हमने ज्योमेट्री ये बनाई है। अब यहाँ पर क्या है, दो हैं। अब सपोज करो यहाँ पर दो होते तो कैसे जोड़ देता मैं उनको, इस डॉटेड लाइन से समझने की कोशिश करना, इस तरह से मैं उनको जोड़ देता तो कैसी बन जाती पिक्चर हमारे पास, बिल्कुल ऐसी बन जाती। तो आपने ये वाला सेकंड पार्ट भी बिल्कुल इसी तरह के साथ सॉल्व करना है। अब इसमें क्या होगा, ये दोनों आपके पास सीरीज में, इन दोनों का रिजल्टेंट इसके साथ पैरेलल में सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, देखो आप ध्यान से देखो जरा यहाँ पे, देखो यहाँ पर ये आपके पास डायग्राम है, मैंने इन दोनों पार्ट को सीरीज में सॉल्व कर लिया, R prime R one plus R two, इनको लेबल कर लो आप, लेबल के अकॉर्डिंग आपके पास यहाँ पर फॉर्मूला भी चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर ये अपर पार्ट जो है सीरीज में सॉल्व हो जाएगा आपका, आंसर आ जाएगा फोर ओम। फिर ये वाला डायग्राम आपका इस डायग्राम के अंदर चेंज हो जाएगा और फिर ये वाला पार्ट आपके पास पैरेलल में आ गया। तो आप इसे डबल प्राइम को पैरेलल में सॉल्व करोगे, one by four plus one by two के अकॉर्डिंग, ये फोर है ना, वन बाई फोर आ गया, ये टू है, ये वन बाई टू आ गया आपके पास, और इसका एलसीएम लेके सॉल्व करने पर आपके पास आ गया है one by R double prime is equal to three by four, यानी कि आर डबल प्राइम आपके पास क्या आ जाएगा, फोर बाई थ्री ओम आ गया। अब ये फोर बाई थ्री ओम आपका कन्वर्ट हो गया, ये कहाँ से आया, इन दोनों के रिजल्टेंट से आपके पास ये वाला पार्ट आया, इन दोनों के रिजल्टेंट से ये वाला पार्ट आया। और अब ये तीनों पार्ट आपके पास किस में आ गए, सीरीज़ में सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, तो सीरीज़ में सॉल्व कर दिया आर ट्रिपल प्राइम और you can say R equivalent, इसको हम आर क्योंकि लास्ट है तो इसलिए आर इसको आर इक्विवेलेंट बोल देंगे। आर फोर ये रहा आर फोर आपके पास, आर डबल प्राइम ये रहा और आर फाइव आपके पास ये रहा। तो इसको सॉल्व करेंगे हम एलसीएम लेकर कंप्लीट, तो आपके पास आंसर आ जाएगा सिक्सटीन बाई थ्री। डेसिमल में सॉल्व करना ज़रूरी होता है इस टाइप के क्वेश्चन को, तो आंसर आएगा डेसिमल में आपका फाइव पॉइंट थ्री थ्री ओम। ठीक है, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन था बिल्कुल वैसे ही आपके पास ये सेकंड क्वेश्चन है। अब बारी आती है इसके थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन आपके पास ये है, ये भी बिल्कुल ईजी है, डायग्राम देखने में मुश्किल लग रहा होगा लेकिन वैसे बिल्कुल ईजी है ये। यहाँ से आप करंट को, करंट की सप्लाई करो, करंट की सप्लाई करने पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये करंट आपका इस तरह से डिवाइड हो गया, यानी कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट आपस में पैरेलल में है। लेकिन अगर इस पूरे कंप्लीट पार्ट को देखोगे तो एक पूरा कंप्लीट पार्ट आपके पास किस में है, पैरेलल में है। ये वाला कंप्लीट पार्ट भी आपके पास पूरा किस में है, पैरेलल में है। ठीक है, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, लेकिन ये दोनों पार्ट आपस में सीरीज में है। ठीक है, तो इसका Solution देखिए आप यहाँ पर, ये रहा इसका Solution. डायग्राम आप दोबारा बना सकते हैं। तो ये वाला पार्ट आपके पास पैरेलल में है, पैरेलल के अकॉर्डिंग ये सॉल्व हो जाएगा। पैरेलल के अकॉर्डिंग कैसे सॉल्व होगा, इसको हम जैसे इस पार्ट के लिए, इस कम, इस कंप्लीट पार्ट के लिए आर प्राइम ले लिया, तो one by R prime is equal to one by two, one by two, solve करोगे आपका आंसर आ जाएगा वन। तो इसके लिए हमने आर प्राइम ले लिया वन, इसके लिए आर डबल प्राइम ले लिया, इसके लिए भी वन ओम आएगा, ऑब्वियस बात है दोनों का रिलेशन टू टू है। इसके लिए हमने आर थ्री ले लिया और इसके लिए हमने आर फोर ले लिया। आपको बार बार दिखाने की जरूरत नहीं है, एक बार बनाने के बाद आप क्या कर सकते हो, इन तीनों पार्ट के लिए अलग अलग कर सकते हो। अब क्या होगा, ये वाला जो केस है आपके पास, ये वाला जो डायग्राम है वो आपका डायग्राम अब इस पार्ट में चेंज हो गया। तो अपर पोर्शन में क्या है, R prime R double prime, तो मैंने यहाँ पे आर प्राइम की value one ohm, R double prime की वैल्यू अगेन वन ओम। नीचे वाला पार्ट इस तरह से चेंज हो जाएगा, R triple prime one ohm, R fourth prime one ohm. ठीक है, अब आपको दिख रहा है ये दोनों आपस में किस में है, सीरीज में। तो हमने क्योंकि यहाँ पर हम फोर तक ले चुके हैं तो हमने यहाँ पर आर फाइव ले लिया। आर फाइव में हमने क्या किया है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो कि सीरीज में है इसको सीरीज में सॉल्व कर लिया, तो वन प्लस वन टू। इसी तरह से यहाँ पर आर सिक्स, आर सिक्स में हमने क्या कर दिया, आर थ्री और आर फोर को सम कर दिया। सम करना मीन्स सीरीज में सॉल्व कर दिया, तो ये भी वन प्लस वन टू। अब ये जो कॉम्बिनेशन है आपका, ये कॉम्बिनेशन आपका इस लास्ट पार्ट में चेंज हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ के आपका बन गया आर फाइव और इन दोनों को जोड़कर बन गया आपका आर सिक्स। तो आर इक्विवेलेंट जो लास्ट में आपके पास है तो वो क्या हो जाएगा, ये दोनों आपस में किस में आपके पास पैरेलल में।
यानी कि one by R equivalent is equal to one by R five R six, ठीक है। तो one by two plus one by two आपके पास आ गया वन। अब वन का रेसिप्रोकल लेके आपके पास सोल्यूशन हो जाएगा कंप्लीट वन, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन के थर्ड पार्ट का आंसर क्या है, सिर्फ और सिर्फ वन है। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा। अब बारी आती है फाइव, फिफ्थ, फोर्थ क्वेश्चन की। अब इस फोर्थ क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस यहाँ पर क्या था, यहाँ पर इसको मैंने एक अलग डिज़ाइन में शो कर दिया था, यहाँ पर ये बिल्कुल सिंपल हो गया। यहाँ पर आप करंट पास कर रहे हो, यहाँ से करंट आपका स्प्लिट हो गया। अब ये तीनों आपके पास सीरीज़ में है, ये तीनों आपके पास सीरीज़ में सीरीज़ की तरह सॉल्व हो जाएंगे, और ये आपस में, ये दोनों आपस में क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो इनका रिजल्ट, तो इसका सोल्यूशन क्या आपके पास, इसका सोल्यूशन आपके पास ये है। तो फर्स्ट पार्ट को आप सीरीज़ में सॉल्व करोगे, सेकंड पार्ट को आप सीरीज़ में सॉल्व करोगे, और उनके रिजल्टेंट को आप पैरेलल में रख के फिर पैरेलल में सॉल्व करोगे। तो यहाँ पर बिल्कुल simple, R prime, R one plus R two plus R three, one plus one plus one, three ohm, R double prime, R four plus R five plus R six, again three ohm. तो ये वाला डायग्राम आपके पास इस डायग्राम के अंदर चेंज हो गया। अब ये दोनों आपस में किस में है, ये दोनों आपस में आपके पास किस में है, पैरेलल में। तो R equivalent is equal to R one by R prime plus one by R double prime. तो one by three plus one by three, L C M लेकर सोल्व किया आपने, आपके पास आंसर आ गया वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन के जो डायग्राम्स हैं थोड़े से टिपिकल हो गए थे हमारे पास, लेकिन एग्जाम में अगर आपके पास आते हैं तो आप इनको इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। इसका आंसर आपके पास आया है वन पॉइंट फाइव ओम। बंद करता हूँ। तो इस तरह से फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपके पास आ गया eight point two five, second question का आंसर आपके, सेकंड पार्ट का आंसर आपके पास आ गया five point three three, third part का आंसर आपके पास आ गया वन ओम, और फोर्थ पार्ट का आपके पास आंसर आ गया वन पॉइंट फाइव ओम। ठीक है, तो अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास लिखा हुआ है find the equivalent resistance of the circuit and magnitude of the current through the circuit. हमें क्या करना है, इस सर्किट को आइडेंटिफाई करना है प्रॉपरली, टोटल रेसिस्टेंस निकालना है और current through the total circuit हमें बताना है। तो यहाँ पर भी आपको इस इन सभी डायग्राम्स की तरह यहाँ पर भी समझना पड़ेगा कि कौन सा पार्ट सीरीज़ में है, कौन सा पार्ट पैरेलल में है। सीरीज़ वाले पार्ट को सीरीज़ में सॉल्व करना है, पैरेलल वाले पार्ट को पैरेलल में सॉल्व करना है। ठीक है, तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जैसे हमारे पास एक कंप्लीट सर्किट है, तो आपको ये कंप्लीट एक बहुत जल्दी एक लुक में ही पता लग जाएगा कि ये पैरेलल पार्ट में है और ये भी आपके पास पैरेलल पार्ट में है।
तो आप क्या करोगे, इन दोनों को सेपरेटली पैरेलल में सॉल्व करोगे और उसके बाद इन, इसका रिजल्टेंट, इसका रिजल्टेंट इन दोनों के साथ सीरीज में सॉल्व हो जाएगा। तो इसके पास जो Solution है आप वो Solution देख सकते हैं। तो ये रहा हमारे पास Solution इसका, हम इसे सॉल्व करेंगे। इसको मैंने नाम दे दिया आर वन, इसको नाम दे दिया are to. आप इसको किसी भी तरह से लेबल कर सकते हो, यहाँ से शुरू कर सकते हो R one, R two, R three, बस उसके अकॉर्डिंग आपका फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। तो ये पार्ट आपके पास पैरेलल में, इसका रिजल्टेंट मैंने बना दिया आर प्राइम। तो one by R prime is equal to one by R one plus one by R two. तो आर वन की वैल्यू वन, are to की वैल्यू वन। इस पार्ट को बड़े ही ध्यान से सॉल्व करना है, क्योंकि कुछ बच्चे क्या करते हैं, इस पार्ट को one plus one by one plus one by one, तो क्या कर देते हैं, वन प्लस वन टू कर देते हैं। ऐसा नहीं करना, ध्यान से देखो। तो यहाँ पर आप एलसीएम लोगे, यहाँ पर वन आ जाएगा, वन प्लस वन टू, तो टू बाई वन आपके पास यहाँ पर आ गया। लेकिन अब आपको ये समझना है कि ये वन बाई आर प्राइम है, तो आर प्राइम की वैल्यू आपके पास क्या रहेगी, रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा, वन बाई टू रहेगी, मीन्स ज़ीरो पॉइंट फाइव रहेगी। इस पार्ट का आंसर आपके पास क्या आ गया, ज़ीरो पॉइंट फाइव। सेम आप इस तरह से यहाँ पर सोल्व करोगे आर थ्री और आर फोर के लिए। तो यहाँ पर हम नाम दे देंगे डबल प्राइम, तो one by R double prime is equal to one by R three plus one by R four. आप फॉर्मूला लिख सकते हो, मैंने फॉर्मूला नहीं लिखा ताकि थोड़ा सा लेंथी ना हो जाए हमारा, और ये वीडियो लेक्चर ऑलरेडी थोड़ी सी बड़ी होगी आपके पास, लेकिन चलो फिर भी आप लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। R double prime is equal to one by R three plus one by R four. तो फिर से एलसीएम लेके सोल्व करोगे, आपके पास इसका आंसर आएगा वन। तो वन बाय वन का जब आप रेसिप्रोकल लोगे आर डबल प्राइम के अकॉर्डिंग, उसका आंसर भी क्या आएगा, वन आएगा। मीन्स इस पार्ट का, इस पार्ट का आंसर आपके पास क्या आ गया, वन ओम। अब ये वाला जो डायग्राम है, ये वाला डायग्राम, सर्किट डायग्राम आपका कंप्लीट इस डायग्राम के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा। ध्यान से देखना है आप लोगों ने, ये वाला डायग्राम इस डायग्राम में चेंज हो गया। कैसे, ये थ्री ओम, ये रहा थ्री ओम, ये थ्री ओम, ये थ्री ओम आपके पास आ गया। इसका कंप्लीट रिजल्टेंट आपके पास क्या आया था, वन ओम, और इसका रिजल्टेंट आपके पास क्या है, one point, zero point five ohm. तो ये तीनों, ये चारों आपस में किस में हो गए आपके पास, सीरीज में हो गए। तो आप इन्हें सीरीज के अकॉर्डिंग आर इक्विवेलेंट के अकॉर्डिंग सोल्व कर दोगे, जिसके अंदर वैल्यू होगी R six plus R five R double prime R prime, जो हमने यहाँ पर सोल्व किए थे। इनको सम करके आपके पास आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। मीन्स इस पूरे सर्किट का, इस पूरे सर्किट का आपके पास जो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस है वो क्या आ गया आपके पास, सेवन पॉइंट फाइव आ गया। अब इस सेवन पॉइंट फाइव के कॉरस्पॉन्डिंग आपको करंट फाइंड आउट करना है, उसके लिए आपको क्या चाहिए, आपको वी वैल्यू चाहिए। वी वैल्यू यहाँ पर आपको दे रखी है सेवन पॉइंट फाइव। तो आप ओम्स लॉ को अप्लाई करोगे, ओम्स लॉ को अप्लाई करेंगे हम यहाँ पर, V is equal to I R, R यहाँ पे आर इक्विवेलेंट माना जाएगा क्योंकि ये कंप्लीट सर्किट का है। तो आई निकालना है, करंट वैल्यू निकालनी है, तो we by are equivalent हो जाएगा। वी की वैल्यू सेवन पॉइंट फाइव और आर इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या है, सेवन पॉइंट फाइव। कंबाइन, कट करके आपका आंसर क्या आ जाएगा, one ampere. Means second question जो आपके पास ये सेकंड क्वेश्चन है, इस सेकंड क्वेश्चन का आर इक्विवेलेंट यानी ये कंप्लीट एक रेसिस्टेंस आपके पास है सेवन पॉइंट फाइव ओम, और आपके पास जो करंट है इस पूरे सर्किट के थ्रू वो आपके पास क्या आ जाएगा, वन एम्पियर।
Solution के अकॉर्डिंग, ठीक है, क्लियर है। तो सेकंड क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब बारी आती है थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन को बड़े ध्यान से समझना है आपने। What is the, what is A part, what is A part the highest, B part the lowest total resistance that can be, uh, secure, यानी कि जो कंबाइन करेंगे by combination of four coil of resistor four ohm, eight ohm, twelve ohm और ट्वेंटी फोर ओम। ये क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल है, बहुत सीधा सा क्वेश्चन ये है कि आपके पास चार रेसिस्टेंस वैल्यू आपको दी हुई है, four ohm, eight ohm, twelve ohm, twenty four ohm. आपने मैक्सिमम रेसिस्टेंस कितना होगा, यानी हाईएस्ट का मतलब मैक्सिमम रेसिस्टेंस कितना होगा ये बताना है, और लोएस्ट रेसिस्टेंस कितना होगा आपने ये बताना है। तो इस क्वेश्चन के लिए आपको एक बात अपने माइंड में हमेशा हमेशा याद रखनी है, highest resistance means series combination, ठीक है। Highest resistance means series combination. आप क्या करोगे, आपको जितने भी रेसिस्टर दिए हुए हैं फोर फाइव सिक्स जितने भी दिए होंगे आप उनको सीधा जोड़ दोगे, इस तरह से सीरीज सर्किट आप बना दोगे। तो मैंने सीरीज सर्किट यहाँ पे बना दिया, आपके पास four ohm, eight ohm, twelve ohm, twenty four ohm. Resultant आपके पास आ जाएगा इनका सम, that is forty eight ohm. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो आपके पास हाईएस्ट यानी कि ए पार्ट का आंसर है, ए पार्ट का आपके पास आंसर आ जाएगा फोर्टी एट ओम। अब इसका बिल्कुल रिवर्स, बिल्कुल रिवर्स मीन्स अगर आपको लोएस्ट रेसिस्टेंस निकालना है, मान लो सपोज करो आपके पास जैसे इस क्वेश्चन में फोर रेसिस्टेंस आपको दिए हुए हैं, फोर रेसिस्टर आपको दिए हुए हैं, फोर रेसिस्टेंस वैल्यू के साथ, तो और आपसे इन्होंने पूछ लिया है कि लोएस्ट रेसिस्टेंस बताओ क्या होगा। तो लोएस्ट रेसिस्टेंस का मतलब होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। मीन्स आप क्या करोगे, आप इन फोर रेसिस्टर्स को पैरेलल जोड़ दोगे, ठीक है। आप इन फोर रेसिस्टर्स को पैरेलली ज्वाइन कर दोगे। पैरेलली ज्वाइन करते हुए या सीरीज में ज्वाइन करते हुए ध्यान रखना है आप लोगों ने, मीन्स यहाँ पर ये बात देखना है कि आप कुछ भी लिख सकते हो वैसे, जैसे मान लो यहाँ से भी शुरू, जैसे मैंने यहाँ से शुरू किया ना four eight twelve twenty four, आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो four eight twelve twenty four, clear है। तो इसी तरह से यहाँ पर पैरेलल में भी आप को, कोई भी रेसिस्टेंस आप किसी भी तरह से लिख सकते हो। जैसे मैंने ऊपर से स्टार्ट कर दिया four eight twelve twenty four, आप नीचे से भी स्टार्ट कर सकते हो four eight twelve twenty four, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला आपके क्वेश्चन के ऊपर। तो जैसे कि यहाँ पर आपके पास पैरेलल कॉम्बिनेशन है फॉर लोएस्ट रेसिस्टेंस, तो आप क्या करोगे, R equivalents is equal to one by four, one by यानी कि R one R two R three की value one by four, one by eight, one by twelve, one by twenty four, LCM लेंगे, एलसीएम लेने के बाद सॉल्व करेंगे तो मेरे पास आपके पास आ गया one by R equivalent is equal to one by two. LCM लेना आपको आता है, मैथ का पार्ट है ये, तो वन बाई टू आ गया, तो आर इक्वलेंट कितना हो जाएगा आपके पास, टू ओम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू ओम। मीन्स हमारे पास जो आपके पास थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन के बी पार्ट का जो आपका आंसर बनेगा वो बनेगा जस्ट टू ओम।
Means four eight twelve twenty four से अगर हमें मैक्सिमम रेसिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो आप उसे सीरीज़ में जोड़ दीजिए, आंसर आएगा 48, और अगर, अगर लोएस्ट करना है तो आप उसे पैरेलल में जोड़ दीजिए, आंसर आएगा 2 ओम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what would be the reading in the ammeter and in the voltmeter for the following diagrams. आपके पास एक सर्किट डायग्राम दिया हुआ है, इस सर्किट डायग्राम में आपको एमीटर की रीडिंग बतानी है और आपको वोल्ट मीटर की रीडिंग बतानी है। जस्ट ये करना है और कुछ नहीं करना। तो ये क्वेश्चन भी बिल्कुल सिंपल है। इस क्वेश्चन के लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले आप कॉम्बिनेशन को देखोगे, कॉम्बिनेशन को समझने की कोशिश करोगे कि कॉम्बिनेशन किसके अंदर है। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि करंट आपका स्प्लिट नहीं कर रहा और ये कंप्लीट आपके पास किसमें है, सीरीज़ में है। यानी कि आप क्या करोगे, इन तीनों को सीरीज़ में सॉल्व करोगे। तो ये आपके पास सीरीज़ में सॉल्व हो जाएंगे। आप इनको लेबल कर सकते हो R one, R two, R three. R one की वैल्यू फाइव ओम, are to की value eight ohm, are three की value twelve ohm. R equivalent value आपके पास इन तीनों को सम करके आ जाएगा ट्वेंटी फाइव ओम। अब यहाँ पर आपके पास टोटल रेसिस्टेंस आ गया ट्वेंटी फाइव ओम और आपको निकालनी है एमीटर की रीडिंग, मीन्स करंट की रीडिंग और पोटेंशियल डिफरेंस की रीडिंग या वोल्ट मीटर की रीडिंग। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले आपको करंट की रीडिंग निकालनी पड़ेगी। उस करंट की रीडिंग की हेल्प से आप पोटेंशियल या वोल्ट मीटर की रीडिंग आप निकाल सकते हो। तो हम क्या करेंगे, ओम्स लॉ को यूज़ करेंगे। V is equal to I R equivalence. R equivalence means जो कंप्लीट सर्किट, यानी इस कंप्लीट सर्किट का कंप्लीट कॉम्बिनेशन का जो रेसिस्टेंस है वो। यहाँ पर वी वैल्यू यानी कि बैटरी वोल्टेज आपके पास सिक्स वोल्ट दी हुई है, सिक्स यूज़ हो जाएगी और आर इक्विवेलेंट आपके पास यूज़ हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। और यहाँ से आपके पास आई की वैल्यू आ जाएगी सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव और सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव को अगर आप सोल्व करते हो तो आंसर आता है zero point two four ammeter. तो इस क्वेश्चन के लिए एमीटर की रीडिंग आपके पास आ गई है ज़ीरो पॉइंट टू फोर एम्पियर। ठीक है, अब हमें निकालनी है वोल्ट मीटर की रीडिंग। वोल्ट मीटर मीन्स यहाँ पर आपने ये नहीं समझना कि जो कंप्लीट वोल्टेज यानी ये आपको दी हुई है ये ही यहाँ पर आ जाएगा, नहीं, आपको ये समझना है। आपको video, previous video theory video lecture से आपको पता है कि ये जो सिक्स वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस है ये इन तीनों के अक्रॉस बट जाएगा। तो हमें इस ट्वेल्व ओम के अक्रॉस वोल्ट मीटर की रीडिंग निकालनी है। तो उसके लिए अगेन हम फॉर्म, ओम्स लॉ को यूज़ करेंगे, V is equal to I R. अब यहाँ पर हमें ट्वेल्व वोल्ट के अक्रॉस यानी कि we are, are की वैल्यू जो यहाँ पर यूज़ होगी वो ट्वेल्व यूज़ हो जाएगी और आई की वैल्यू यूज़ हो जाएगी आपके पास सिक्स बाई ट्वेंटी फाइव। क्यों? क्योंकि इस पूरे कॉम्बिनेशन में इन जो करंट है वो सेम फ्लो कर रहा है, ठीक है। ओम्स वैल्यू यानी रेसिस्टेंस वैल्यू आपके पास डिफरेंट है और इसी वजह से आप वी वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट कर पाओगे। तो V is equal to I R three, I R three में आर थ्री की वैल्यू आपके पास ट्वेल्व, आई की value six by twenty five यहाँ से हमने ले ली है और ये बन गया आपके पास seventy two by twenty five. Seventy two by twenty five को जब आप सोल्व करोगे आपका आंसर आएगा two point eight eight volt. Means question number four, ammeter की reading zero point two five ampere और वोल्ट मीटर की रीडिंग आपके पास आ गई है Two point eight eight volt. ठीक है, अब चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पर। फिफ्थ क्वेश्चन हमारे पास है, when a 12 volt battery is connected across an unknown resistor, there is a current of 25 milliampere in the circuit, find the value of the resistance of the resistor. तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको फिफ्थ क्वेश्चन के लिए इस तरह से आपको एक छोटा डायग्राम बना सकते हो। आपको यहाँ पर दिया हुआ है 12 वोल्ट की बैटरी है जो एक अननोन रेसिस्टर, यानी कि आपको आर वैल्यू निकालनी है। अननोन रेसिस्टर के अक्रॉस हमने उसे जोड़ रखा है। एमीटर की रीडिंग यानी करंट जो आपके पास है वो 25 मिली एम्पियर है, आपको आर वैल्यू निकालनी है। तो सीधा सा क्वेश्चन आपके पास बन गया। I value 25 milli ampere, 25 milli ampere को अगर आप एस आई में कन्वर्ट करोगे तो मिली का मतलब आपको बता रखा है ten raise to power minus three होता है। तो I value आपकी आ जाएगी 25 into ten raise to power minus three ampere. V value potential difference आपके पास 12 वोल्ट है, आपको आर वैल्यू निकालनी है, हम ओम्स लॉ को यूज़ करेंगे। V is equal to I R. R value हमें फाइंड आउट करनी है, तो ये फॉर्मूला बन गया आपके पास V by I. V value 12 volt, I value 25 into ten raise to power minus three. अब ये ten raise to power minus three आपका न्यूमिनेटर में चला जाएगा, पॉजिटिव थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर आप क्या करोगे, यहाँ पर इसमें से तीन जीरो है ना, ये ten raise to power three का मतलब क्या होता है वन थाउजेंड। तो आपने एक ज़ीरो ट्वेंटी, ट्वेल्व के साथ यूज़ कर ली, मल्टीप्लिकेशन में वन ट्वेंटी बन गया और ये बन गया आपके पास ten raise to power two. Twenty five, twenty five, को आप क्या करोगे, one twenty five, one twenty को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दोगे, आपका आंसर आ जाएगा four point eight into ten raise to power two. आपका आंसर ये भी सही है। अगर आप इसको सिंपल करना चाहते हो सिंपल कर सकते हो। कैसे करोगे, इस पॉइंट को हटा दोगे, नीचे टेन आ जाएगा, ten raise to power two का मतलब हंड्रेड होता है, ये एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगी और आपका आंसर आ जाएगा forty eight into ten, four eighty ohm. तो इस तरह से आपके पास आर वैल्यू आ गई अननोन रेसिस्टेंस, यानी कि फिफ्थ क्वेश्चन के लिए आपके पास आंसर आ गया फोर एट्टी ओम। अब बारी आती है क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके पास है, a battery of nine volt is connected in series with the resistor of 0.2 ohm, 0.3 ohm, 0.4 ohm, 0.5 ohm और 12 ohm. How much current would flow through the 12 ohm and 0.4 ohm resistor? तो इस क्वेश्चन के सिंप्लीफिकेशन के लिए आप फिर से इसका डायग्राम बना सकते हो। इसके डायग्राम में आपको दिया हुआ है, मतलब क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है ए बैटरी ऑफ 9 वोल्ट, एक बैटरी 9 वोल्ट की connected in series with the resistor, यानी कि यहाँ पर जो सीरीज वर्ड है वो इन सभी रेसिस्टर के लिए है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। मीन्स ये जितने भी रेसिस्टर आपके पास हैं one two three four five, five resistors आपके पास सीरीज कॉम्बिनेशन में है। तो इस तरह से मैंने फाइव रेसिस्टर्स को सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ दिया, zero point two, zero point three, zero point four, zero point five और ट्वेल्व। और नाइन वोल्ट की बैटरी हमें दे रखी है, तो इस तरह से हम यहाँ पे इस डायग्राम को कंप्लीट कर सकते हैं। नाइन वोल्ट की बैटरी हमें दे दी, तो हमें बताना है कि कितना करंट फ्लो करेगा थ्रू ट्वेल्व ओम और ज़ीरो पॉइंट फोर ओम। अब इस क्वेश्चन के लिए आपको एक बात ध्यान रखनी है, वो बात ये ध्यान रखनी है क्योंकि यहाँ पर सभी के सभी रेसिस्टर सीरीज कॉम्बिनेशन में है, तो सेम करंट फ्लो करेगा थ्रू ऑल the resistor, ठीक है। सेम करंट फ्लो करेगा through all the resistor mean zero point four और ट्वेल्व ओम के लिए आपको सेपरेट सेपरेट नहीं निकालना है, आप निकाल भी नहीं सकते। तो आपने क्या करना है, जस्ट आपने करंट की वैल्यू निकाल देनी है। तो आप करंट की वैल्यू कैसे निकालोगे, ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग निकालोगे। वी वैल्यू आपको दे रखी है, आर इक्विवेलेंस आप निकाल लोगे, आई वैल्यू आपकी निकल जाएगी। तो आर इक्विवेलेंस बिल्कुल सीधा सा formula, R one plus R two plus R three, इन सभी को जोड़ दिया, इन सभी को जोड़ने पर हमारा आंसर बन रहा है R equivalence is equal to four thirteen point four ohm. I value आपको निकालनी है, वी वैल्यू आपको दे दिया नाइन ओम। तो ओम्स लॉ आप फॉलो करोगे, Ohm's law V is equal to I R, I की वैल्यू निकालनी है, वी बाई are, we की वैल्यू आपके पास आ गई नाइन वोल्ट, are की वैल्यू आपके पास है four thirteen point four ohm. इसको जब आप सोल्व करोगे ये पॉइंट ऊपर चला जाएगा, ninety by one three four, one hundred thirty four, इसको सोल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन। तो आंसर है आपके पास zero point six seven ampere current flow कर रहा है थ्रू ऑल the resistor. तो यहाँ पर अगर आपके पास ट्वेल्व फोर अगर कुछ और दिया होता, ज़ीरो पॉइंट थ्री भी दिया होता, तब भी आपने एक ही बार करंट निकालना है और वहाँ पर आप सीधा लिख दोगे same current flow through all the resistor, ठीक है। ट्वेल्व हो, ज़ीरो पॉइंट फोर हो, ज़ीरो पॉइंट फाइव हो, ज़ीरो पॉइंट थ्री हो, सभी के क्रॉस सेम करंट फ्लो करेगा, that is zero point six seven ampere. अब बारी आती है हमारे पास सेवन्थ क्वेश्चन की। सेवन्थ क्वेश्चन देखिए हमारे पास यहाँ पर क्या है, a hot plate of an electric oven connected to a 220 volt line has two resistor coil A and B, each of resistance 24 resistance ohm, which may be used separately in series or parallel. What are the current in these cases? तो ये क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन में आपके पास तीन पार्ट आ गए। क्वेश्चन एक ही है लेकिन पार्ट इसके अंदर आपके पास तीन है। तो कैसे हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करना। आपके पास दो कॉइल हैं ए और बी, दोनों का रेसिस्टेंस 24 ओम है। ये कह रहा है 24 ओम का रेसिस्टेंस है एक कॉइल का, 220 वोल्ट लाइन से हमने उसे जोड़ा हुआ है। पहले केस में हमने जोड़ा है सेपरेटली, दूसरे केस में जोड़ा है हमने सीरीज के केस में, और तीसरे में जोड़ा है पैरेलल केस में। हमें बताना है करंट कितना फ्लो करेगा। तो फर्स्ट केस के लिए क्योंकि आपने सेपरेटली रेसिस्टेंस को यूज़ किया है, तो बस आपने क्या करना है, दो बार, दो बार मत करो, बस एक ही बार कर दो। और सेकंड के लिए भी, यानी कि ए के लिए लिखा है तो सिमिलरली फॉर बी भी लिख सकते हो आप। तो रेसिस्टेंस इन सेपरेट केस में क्या होगा, आर वैल्यू 24 ही रहेगी, क्योंकि एक कॉइल की वैल्यू या एक रेसिस्टेंस की वैल्यू 24 ओम है और हम उसे सेपरेट यूज़ कर रहे हैं।
हैं दो, लेकिन सेपरेट सेपरेट यूज़ कर रहे हैं तो एक बार जब यूज़ कर रहे हैं तो एक पार्ट उसके अंदर ही काउंट होगा। तो V is equal to I R, I की वैल्यू निकालनी है तो V by are, V की वैल्यू 220 वोल्ट, are की वैल्यू 24, सीधा यूज़ करोगे आपका आंसर आ जाएगा 9.16 एम्पियर। तो 9.16 एम्पियर करंट फ्लो करेगा कॉयल ए से एंड कॉयल बी से। तो अगर आप मतलब ये दो बार करना चाहते हो, दो बार कर सकते हो, एक ही बार से लिख के और दूसरी बार के लिए आप उसको सिमिलरली करके लिख सकते हो। जब बात आएगी सीरीज़ की, तो सीरीज़ में क्या होगा, आपके दो कोयलों को सीरीज़, दो कोयल्स को सीरीज़ में जोड़ा हुआ है, यानी कि जो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस है वो कैसे आएगा, सीरीज़ के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आएगा, यानी कि R one plus R two. तो आर वन की value twenty four, R two की वैल्यू भी ट्वेंटी फोर, तो टोटल रेसिस्टेंस आपके पास कितना हो गया, फोर्टी एट ओम। अब इस फोर्टी एट ओम के अक्रॉस आपको बताना है करंट कितना फ्लो करेगा। तो I is equal to V by R, V value again two twenty volt, R value forty eight, तो इसे आप यूज़ करोगे आपका आंसर आएगा four point five eight ampere. तो करंट जब आप, जब रेसिस्टेंस सीरीज कॉम्बिनेशन में है तो आपका करंट फ्लो करेगा four point five eight ampere. Third case आपके पास है पैरेलल में। जब पैरेलल में होगा तो आपको उसको पैरेलल में सॉल्व करना पड़ेगा। तो one by R equivalence is equal to one by twenty four plus one by twenty four, इसे सॉल्व करोगे आपका आंसर बन जाएगा एलसीएम लेके मैथमेटिक्स पार्ट को सॉल्व करके टू बाई ट्वेंटी फोर, और टू बाई ट्वेंटी फोर ये किसके इक्वल है, वन बाई आर इक्वलेंस के इक्वल है। तो आर इक्वलेंस कितना हो जाएगा आपका, ट्वेंटी फोर बाई टू हो जाएगा, यानी आर वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, ट्वेल्व ओम आ जाएगी। तो इस ट्वेल्व ओम का जो कॉम्बिनेशन है उसके अक्रॉस आपने करंट फाइंड आउट करना है। I is equal to V by R, V value again two twenty, R value twelve, इसे आप यूज़ करोगे सॉल्व करोगे तो आंसर आपके पास आ जाएगा eighteen point three three ampere. Means जो आपके पास यहाँ पर सेवन्थ क्वेश्चन है, सेवन्थ क्वेश्चन के आपके पास तीन आंसर बन गए, सेपरेटली में, सीरीज में और पैरेलल में। तो सेपरेटली में आपके पास आंसर है nine point one six ampere, series में आपके पास है four point five eight ampere और पैरेलल में आपके पास है eighteen point three three ampere. ठीक है, अब चलते हैं एट्थ क्वेश्चन पे। इसमें भी आपके पास अगेन थ्री पार्ट्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपके पास क्या दिया हुआ है, for the following circuit diagram, ये आपके पास सर्किट डायग्राम दिया हुआ है। इस सर्किट डायग्राम में आपने क्या करना है, first equivalent resistance find out करना है, फिर टोटल करंट फाइंड आउट करना है और potential difference across R one. ये रहा आपके पास आर वन, ये रहा are to, ये रहा आपके पास आर थ्री। आर वन के अक्रॉस आपने total potential difference find out करना है। फिर बता दूं मैं आपको कॉम्बिनेशन ये केस के अंदर इस तरह से जहाँ पर सीरीज़ और पैरेलल होता है तो जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, कुछ बच्चे सीधा ये वाली वैल्यू दे देते हैं, ये वाली वैल्यू आपने नहीं देनी है, आपको इसे सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सॉल्व करना पड़ेगा, इसके लिए आपको इसका सोल्यूशन देखना पड़ेगा। तो ये रहा आपके पास सर्किट डायग्राम। सर्किट डायग्राम में इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालने के लिए हम सिर्फ ये बनाते हैं, बैटरी से इसे भी नहीं जोड़ते। अब यहाँ पर आपको सीधा दिखाई दे रहा है कि एट और ट्वेल्व आपस में किस में जुड़े हुए हैं, पैरेलल में जुड़े हुए हैं। तो हम क्या करेंगे, इन्हें पैरेलल में सॉल्व करेंगे। इसका जो सोल्यूशन है वो हमने आर प्राइम मान लिया, आर इक्विवेलेंस।
तो one by R prime is equal to one by eight plus one by twelve. LCM लेंगे ट्वेंटी फोर थ्री टू, तो वन बाई आर प्राइम आपके पास आ गया five by twenty five twenty four, R prime आपके पास आ गया twenty four by five, twenty four by five, तो आर प्राइम आपके पास आ गया twenty four by five, four point eight. अब इसका जो रिजल्टेंट आपके पास है वो इस सेवन पॉइंट टू के साथ आपके साथ सीरीज में जुड़ा हुआ है। मीन्स आपका जो सर्किट डायग्राम है, ये सर्किट डायग्राम आपका अब इस तरह से चेंज हो जाएगा। किस तरह से चेंज हो जाएगा ध्यान से देखिए, ये तो पहले वाला है सेवन पॉइंट टू, ये वाला आर वन, और इन दोनों का रिजल्टेंट जो अभी हमने सॉल्व किया था फोर पॉइंट एट, तो ये बन गया फोर पॉइंट एट। अब ये आपके पास किसमें है, सीरीज कॉम्बिनेशन में है। सीरीज कॉम्बिनेशन में सॉल्व करने के लिए आपको फॉर्मूला पता है R one plus R two, सीधा स्ट्रेट फॉर्मूला आपके पास है, और ये बन गया आपके पास seven point two plus four point eight is equal to twelve ohm. अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है टोटल करंट। टोटल करंट के लिए आप ओम्स लॉ को फॉलो करोगे, V is equal to I R, I is equal to V by R, V value six volt, R value twelve ohm, ठीक है, इक्विवेलेंट आर इक्विवेलेंस की वैल्यू, तो six by twelve, one by two, zero point five ampere, ठीक है। तो इसके फर्स्ट पार्ट का आंसर हमारे पास आ गया था ट्वेल्व ओम, सेकंड पार्ट का आंसर हमारे पास है ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। अब बारी थी थर्ड पार्ट की। थर्ड पार्ट में क्या है, potential difference across R one. तो अब आप यहाँ पर ये समझने की कोशिश करना, क्योंकि हमने लास्ट में इसको सीरीज में चेंज कर दिया था क्वेश्चन को, यानी कि सेम करंट फ्लो करेगा थ्रू, यानी कि करंट की वैल्यू आप सेकंड पार्ट से ले लोगे zero point five ampere. V value आपको निकालनी है, किसके अक्रॉस निकालनी है, आर वन के अक्रॉस निकालनी है। तो आर वन की वैल्यू कितनी है, सेवन पॉइंट टू ओम। तो V is equal to I R, दोनों को जस्ट आपने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट। तो potential difference across R one, potential difference across R one is equal to three point six volt, ठीक है। अब बारी आती है नाइन्थ क्वेश्चन की। नाइन्थ क्वेश्चन हमारे पास है, a wire of one metre long and zero point two M M in diameter and has a resistance of ten ohm, calculate the resistivity of its material. तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आपके पास लेंथ दी हुई है, लेंथ वन मीटर, डायमीटर आपको दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट टू एम एम। अब आपको पता है कि डायमीटर को हमें किस में चेंज करना है, रेडियस में चेंज करना है। क्यों करना है, क्योंकि हम यहाँ पर जो फॉर्मूला यूज़ करते हैं एरिया के लिए वो करते हैं pi R square, R means radius. तो रेडियस क्या होता है, डायमीटर का हाफ होता है। इसको मैंने जस्ट सीधा डिवाइड कर दिया टू से, आंसर आ गया मेरे पास zero point one, zero point one M M.
तो 0.1 पॉइंट वन एम एम और ये 1 एम एम मीन्स मिलीमीटर। इसको कैसे सॉल्व करते हैं आपको बता रखा है, 0.1 point one into ten raised power minus three metre. R value ten ohm, resistivity value आपको कैलकुलेट करनी है। तो आपको फॉर्मूला पता है, radius is equal to rho L by A, area pi R square. अब हमें रेसिस्टिविटी फाइंड आउट करनी है, मीन्स आप इस फॉर्मूले के को कंप्लीट रेसिस्टिविटी में चेंज करोगे, फॉर्मूला क्या बन जाएगा आपके पास, ये पाई आर स्केयर आपके पास आर के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई में आ जाएगा, R into pi into R square divide by L. Values को पुट करेंगे, यहाँ पे टेन आ गया आपके पास, ten R value ten, pi value three point one four, R square है तो zero point one into ten raised to power minus three को आप दो बार लिख दो, तो zero point one into zero point one, ten raised to power minus three, ten raised to power minus three. Length one metre था आपके पास, जिसका कोई मतलब नहीं बनता, चलो लिख लिया था मैंने, लिख के काट दिया था उसे। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, इस पॉइंट को हटाओगे, यहाँ से इस पॉइंट को हटाओगे, नीचे टेन टेन हो गया। अब ये एक टेन इस एक टेन को काट देगा। अब ये टेन है ना, ये टेन आपका ऊपर जाएगा, ten is to power minus one बन जाएगा। तो आपने क्या करना है, सीधा three point one four, three point one four और ये ten is to power minus three, ten is to power minus three और ten is to power minus one, इनको जब आप ऐड करोगे, ऐड क्यों करेंगे, क्योंकि जब हमें पता है जब बेस सेम होता है पावर ऐड हो जाती है, तो आपके पास सीधा आंसर बनेगा three point one four into ten raise to power minus seven ohm metre. ठीक है, इजी क्वेश्चन है, देखने में मुश्किल लगता है, लेकिन अगर आप इसकी प्रैक्टिस करोगे, ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, तभी आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। यहाँ तक आपने जितने भी क्वेश्चन किए हैं, सोल्यूशन देखे हैं अगर आपने, तो शायद सोल्यूशन से पहले आपको वो मुश्किल लग रहे हैं, लेकिन सोल्यूशन के बाद आपको काफ़ी आसान लगेंगे। तो एक ही फॉर्मूला है सक्सेस का या फिर इन क्वेश्चन को समझने का कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इनको प्रैक्टिस करो, समझ के ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। एक बार करने के बाद अगर एक गैप आ जाता है काफ़ी दिनों का, एक हफ्ते का, दो हफ्ते का, तो वो उसके बाद आपको समझने में दिक्कत आएगी। लेकिन अगर आप लोगों ने एक ही बार इसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर रखा है, फिर आपको दिक्कत कम आएगी। आएगी तो है ही है, नहीं जब प्रैक्टिस छोड़ दोगे तो। ठीक है, तो चलिए अब लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हमारा। इस लास्ट क्वेश्चन में भी फोर पार्ट्स हैं, थ्री पार्ट्स हैं, और ये जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, ये हमारा क्वेश्चन नंबर बिल्कुल एट की तरह है। इसमें क्या डिफरेंस है, बस क्वेश्चन नंबर एट में हमें डायग्राम दिया हुआ था, हमें एकदम से सारी बातें पता लग रही थी। ठीक है, लेकिन हमें यहाँ पर क्या है, यहाँ पे हमें डायग्राम खुद ड्रॉ करना है। क्वेश्चन देख लीजिए, draw a circuit diagram to show an electric bulb of resistance this. हमारे पास एक इलेक्ट्रिक बल्ब है जिसकी रेसिस्टेंस वैल्यू हमारे पास है थर्टी ओम और एक रेसिस्टर है सिक्स ओम। इन्हें हमने कनेक्टेड करना है सीरीज़ के अंदर और सिक्स वोल्ट बैटरी से इसे जोड़ना है। तो हम क्या करेंगे, इसका पहले डायग्राम बनाएंगे। तो डायग्राम आपके पास बनेगा ये वाला। बल्ब है तो आपको उसको बल्ब की शेप का ही बनाना चाहिए, बनाना होगा आपको। तो आपको यहाँ पे बल्ब का शेप बना दिया और इस बल्ब का जो रेसिस्टेंस वैल्यू है वो है थर्टी ओम, मैंने यहाँ पे थर्टी ओम लिख दिया। रेसिस्टर, जब रेसिस्टर वर्ड यूज़ होगा तो आपने उसे इसे इस तरह से जिगजैग लाइन फॉर्म में शो करना है। और इस रेसिस्टर की वैल्यू क्या है आपके पास, रेसिस्टेंस वैल्यू क्या है, सिक्स ओम।
बैटरी सिक्स वोल्ट की बैटरी से आपने इसको कनेक्ट किया है। आपको निकालना है तीन क्वेश्चन के आंसर। तीन क्वेश्चन कौन कौन से हैं? करंट निकाल, टोटल रेसिस्टेंस निकालना है, टोटल करंट निकालना है, और फिर आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना होगा अक्रॉस किसी भी एक पार्ट के, जैसे यहाँ पर इन्होंने दे दिया बल्ब। अच्छा, बल्ब और रेसिस्टर दोनों के अक्रॉस आपने निकालना है। चलो उससे हमें एक फ़ायदा होगा, क्या फ़ायदा होगा अभी आपको वीडियो में पता लगेगा आगे। तो पहले हमारा सर्किट डायग्राम, इस सर्किट डायग्राम के हो सकता है दो नंबर हो, एक नंबर हो, कुछ भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है उसके मार्क डिस्ट्रीब्यूशन पर। तो आपको ये सर्किट डायग्राम ड्रॉ करने आने बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसमें अगर आप गलती करोगे तो आपके नंबर कट जाएंगे। तो यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव। तो हमें क्या करना है, पहले इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालना है। तो हम आर इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालेंगे, सीधा सीरीज कॉम्बिनेशन है, आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये आपके पास क्या है, सीरीज कॉम्बिनेशन है। तो सीधा R one plus R two, thirty plus six, thirty six. तो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस आपके पास आ गया थर्टी सिक्स ओम, ठीक है। अब बारी आती है हमें निकालना है करंट। सेकंड क्वेश्चन में क्या निकालना है, करंट। तो करंट कैसे निकालेंगे, ओम्स लॉ को फॉलो करेंगे। ओम्स लॉ में क्या होता है, V is equal to I R, V is equal to I R, I की वैल्यू आपके पास बन गई V by R. V value आपके पास कितनी है, सिक्स वोल्ट है। आर वैल्यू आपके पास क्या है, टोटल रेसिस्टेंस थर्टी सिक्स। तो one, six by thirty six cut हो जाएगा वन बाई सिक्स से, और वन बाई सिक्स की वैल्यू कितनी होती है, zero point one six ampere. तो करंट जो फ्लो करेगा इस सर्किट के अक्रॉस वो कितना करेगा, ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स करेगा, ठीक है। फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट हो गया। अब बारी आती है थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में आपके पास क्या है, थर्ड पार्ट में हमारे पास है कि हमने थर्टी ओम और बल्ब, बल्ब और जो रेसिस्टर है उनके across potential difference find out करना है। यानी कि जो सिक्स वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है वो, जैसे मैंने आपको सीरीज कॉम्बिनेशन में बताया था, जो थ्योरी बताते हुए तो बताया था कि ये बट जाता है, यानी कुछ हिस्सा इसको मिलेगा, कुछ हिस्सा इसको मिलेगा। तो हमें ये बताना है कि वो कितना हिस्सा मिलेगा और स्पेशलिटी क्या होगी, इन दोनों का सम, इन दोनों के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसका सम किसके इक्वल होगा, सिक्स वोल्ट के अक्रॉस होगा। तो वो कैसे निकलेगा, ध्यान से देखो। तो हमने यहाँ पे निकालना है पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस बल्ब। तो अक्रॉस बल्ब निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ओम्स लॉ को फॉलो करेंगे। ओम्स लॉ हमारे पास क्या होता है, V is equal to I R. अब क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस बल्ब के अक्रॉस निकालना है तो हम यहाँ पर आर जो रेसिस्टेंस है वो भी बल्ब वाला लेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, आर बल्ब लिखा है। सिमिलरली जब रेसिस्टेंस के अक्रॉस होगा तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, आर आर लिख सकते हैं। अब आपका क्वेश्चन ये बन सकता है, आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि यहाँ पर आई बल्ब और I R क्यों नहीं लिखा, I R means ये वाला I R, ये वाला I R क्यों नहीं लिखा। तो वो इसलिए नहीं लिखा क्योंकि आपको पता है ये सीरीज कॉम्बिनेशन है और सीरीज कॉम्बिनेशन में जो करंट होता है वो सेम रहता है, इसलिए दोनों को आई से डिनोट कर दिया। तो करंट वैल्यू हमारे पास क्या थी, वन बाय सिक्स थी। आर बल्ब हमारे पास क्या थी, थर्टी ओम थी।
तो सीधा सोल्व किया, हमारे पास आ गया फाइव, यानी कि बल्ब के अक्रॉस, इस बल्ब के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो आपके पास कितना है, फाइव ओ फाइव वोल्ट है। मीन्स अगर हम यहाँ पर वोल्ट मीटर लगाते तो वोल्ट मीटर की जो रीडिंग हमारे पास आती है वो कितनी आती, फाइव वोल्ट आती है ना। अब देखो एक बात समझने की कोशिश करना, टोटल टोटल वोल्टेज हमारे पास कितनी थी, सिक्स वोल्ट, फाइव वोल्ट हमारे पास यहाँ पर है, तो इसके अक्रॉस कितनी आनी चाहिए, वन आनी चाहिए ना, है ना। तो हम ये चेक भी कर सकते हैं कि यानी कि अभी सिक्स वोल्ट के अक्रॉस हमारी वैल्यू वन आनी चाहिए। अगर नहीं आती है तो हम, हमें ये बात समझ में आ जाएगी कि हमारा क्वेश्चन कहीं ना कहीं गलत हो गया। तो जब हम we are निकालेंगे, V R is equal to I R R, I R R क्यों लिखा है, क्योंकि रेसिस्टेंस अक्रॉस रेसिस्टर, तो करंट की value one by six, R की वैल्यू सिक्स, तो ये सिक्स से सिक्स कट गया, आपके पास यहाँ पर वन वोल्ट आ गया। अब सपोज करो यहाँ पर टू वोल्ट आ जाता तो आपको पता लग जाता कि हमारा क्वेश्चन गलत हो गया। क्यों गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास फाइव प्लस टू सेवन हो जाता और पोटेंशियल डिफरेंस हमें कितना दे रखा है, सिक्स दे रखा है, यानी ये कुछ ना कुछ गड़बड़ हो गई है, है ना। तो इसी तरह से हमारे पास अब यहाँ पर जो एक ही क्वेश्चन के अंदर एक तरह से चार पार्ट हो गए हमारे, ठीक है। तो ये वीडियो वाकई में थोड़ी सी लंबी ज़रूर हो गई है, लेकिन आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से। I hope कि आपने सारे क्वेश्चन अच्छे से सीखे होंगे। अगर कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर, आपको वो क्वेश्चन पर्टिकुलर वो क्वेश्चन दोबारा करा देंगे या फिर आपको समझाने की कोशिश करेंगे पूरी। वैसे Solution तो मैंने आपको अपनी तरफ से बेस्ट दे ही दिया है, ठीक है ना। अब इस वीडियो को किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो उस वीडियो को दोबारा देख, उस क्वेश्चन को या उस पार्ट को दोबारा देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा। तो घर पर रहिए, सेफ रहिए और इसी के साथ thank you.